आज बात करेंगे HDFC Bank Limited के बारे में सबसे पहले आप इसमें previous close की तरफ आपकी नजर जाएगी तो 1486 का इसका previous close है दूसरा आप देखेंगे तो इसकी शुरुवात भी थोड़े घट से बहुत घटके हुआ है कहा 86 का 70, 16 अंक घटके हुआ है अब यहां से कईवे भी टॉप लाइन पे आप एक भी नमबर आप नहीं देख पा है मतलब कमपनी का प्रदर्शन बहुत ज़्यादा खराब रहा है आईए पूरा डिटल में चर्चा करते हैं तो इसमें जब गिरावट आई तो एकदम से नहीं आई इसमें रुक रुक के आई है मतलब इसमें काम जारी था लेकिन काम ठीक से होनी पा रहा था सस्टेनिबिलिटी की बहुत ज़्यादा कमी हमें नजर आई इसमें आप देखेंगे तो सबसे पहले ये जो मेडियन बना था बिलकुल फिक्स्ट मेडियन नहीं था लगबग ये दो घंटे तक खिचता गया आप देखेंगे जब कोई मेडियन फ्लक्टुेशन के साथ लंबे समय के लिए खिचता है तो बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी हो जाती है कि वह फिर वहाँ से और नीचे उतर जाएगा क्योंकि वहाँ से कन्फूजन में रहता है खुद शेयर कन्फूजन में रहता है कि आप क्या करे तो इस कन्फूजन के चलते यहाँ पर कम से कम 70 से 80 परसंट शेयर इसी तरीके से नीचे चले आते है और ऐसे चार्ट का विशलेशन आप ज़्यादा बहतर तरीके से आप इस्तमाल कर पाएंगे अगर आप इंट्राडे कर रहे है तो अगर आप इंट्राडे कर रहे है तो फ्लक्टूजन जब आपके नजर में आता है तो बहतर है कि आप उस समय शेयर को बेच दीजिए या अभी तक खरे देने ही तो जैसी फ्लक्टूजन आता है तैयार हो जाएए आप देखेंगे कुछ समय बाद शेयर घटने वाला है औ लेकिन यह सही आइडिया नहीं होता सही तो और तरीका नहीं होता क्योंकि बाद में दिन में ज्यादा वक्त होता ही नहीं कि आप उसको फिर से बेच पाए अब बात करते हैं इस कंपनी में अगर आप निवेश करना चाहते है तो आपका निवेश इसमें कितना होना तो देखे, शोट टम का निविश्क की बात करेंगे तो आप आसानी से इसमें सोला सो का एक अंक ले सकते है जो आपको दो से तीन महीने के दरमयान बहुत आसानी से आपका ये नंबर आपको मिल जाएगा टारगेट आपका पूरा हो जाएगा पाँच साल की बात करतें तो पाँच साल में इस कंपनी ने लगबग 60 प्रतिशत का रिटन आपको बुक करवा के दिया है जो बहुत बहतरी ने बस उसी के अनुसार आप देखेंगे तो आपका 2200 का 2200 से लेके लगबग आप देखेंगे 2300 का आप आसानी से तीन साल के अंदर पाच साल की जरूरत नहीं है तीन साल के अंदर आप इस मुकाम तक पहुच सकते हैं